बोलूँ। हेलो एवरीवन, मैं आकांक्षा आहूजा अपने YouTube channel Ahuja kitchen and beauty में आपका स्वागत करती हूँ। तो आज की वीडियो में मैं लेके आई हूँ बहुत ही यमी और झटपट से बन जाने वाली रबड़ी की रेसिपी। तो आइए फिर बनाते हैं।
रबड़ी बनाने के लिए मैंने ले लिया है कढ़ाई में दूध और इसे, ये फुल फैट मिल्क है, इसमें बिल्कुल मलाई अगर आपके पास अलग से रखी हो तो वो भी मिला दीजिएगा, इससे बहुत जल्दी हमारी रबड़ी बनके तैयार हो जाएगी। तो इस तरह मलाई हम लोग मिलाते हुए इसको पकाएंगे। अगर आपके पास समय है तो आप इसे धीमी आंच पर पका सकते हैं, इसमें बस मलाई ना जमे। मैं इसे तेज़ आंच में पका रही हूँ। तेज़ आंच में पकाते हुए लगातार चलाना पड़ेगा, इसलिए लगातार हमें चलाते हुए इसको पकाना है। तो मैं इसमें अब काजू बादाम और छो छोटी इलायची के दाने पीस के मैंने इसमें मिला दिए हैं। छोटी इलायची का टेस्ट इस रबड़ी में बहुत अच्छी आता है और काजू और बादाम के पेस्ट डालने से हमारी रबड़ी बहुत जल्दी सी झटपट से बनके तैयार हो जाती है। तो इस तरीके से आप एक बार बनाएंगे तो आपको बार बार ऐसे ही बनाने का मन करेगा। आपको बिल्कुल ये नहीं लगेगा कि आपको बहुत ज़्यादा समय लगाना पड़ेगा इस रबड़ी को बनाने के लिए। थोड़े से ही समय में बहुत अच्छी सी और टेस्टी सी रबड़ी हमारी बनके तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए, इसमें मैंने दो चम्मच चीनी डाल दिया था। मीठा होने के लिए इसमें हल्का मीठा ही रहता है तो अच्छा रहता है, चीनी ज़्यादा ना ही डालें। तो ये देखिए बहुत अच्छी सी, मैं इसे ज़्यादा गाढ़ा नहीं करूँगी, इसे थोड़ा पतला ही रखूँगी क्योंकि ये ठंडा होने के बाद और भी गाढ़ा हो जाएगा। तो इसलिए आप अपने हिसाब से जितना मोटा या पतला रखना चाहते हैं रख सकते हैं। तो देखिए मेरी रबड़ी ऑलमोस्ट बन के तैयार हो चुकी है। तो ये देखिए मैंने इसे बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं किया है, इस बिल्कुल परफेक्ट इसी तरह मैंने बनाया है। तो अब मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। थोड़ा सा ठंडा होने के बाद मैं आपको सर्व करके दिखा रही हूँ। ये देखिए मैंने इसे डेकोरेट करने के लिए गुलाब रखा हुआ है और गुलाब की पंखुड़ियों से ही मैं इसको सजाई हूँ। तो ये देखिए मेरी रबड़ी बहुत ही यम्मी बनके तैयार हो गई है।
तो लीजिए तैयार है मेरा बहुत ही टेस्टी यम्मी और बहुत ही स्वादिष्ट बनी है हमारी रबड़ी। तो आप लोगों को मेरा ये वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबाइए। Thank you.